सूरी इस समय जो चल रहा है वो मीन राशी पर चल रहे हैं सूरी मीन राशी के जब सूरी है तो वो गुरु की राशी पर है वो गुरु की राशी पर सूरी आते हैं तो सूर मंगलकारी वर्जित माने जाते हैं कि इस्समय क्या है कि मंगलकारी नभडेद असके बाये है मूंड़न Gmnini देकिन जो अपने घर के घरेडु कारी है जैसे मुंडन संसकार है घरुणी कारी है ये सोला संसकारों में दो-चार संसकार बर्जित है बागी सब चादू रहते हैं सूरी समय मीर रासी पर है और आपकी रासी सिंग से अश्टम इस्थान पर चलता ही है अश्टमें सूरी बहुत थानीकारक होते हैं आपके जोईसो शासन से संबंदित बने हुए कारी बिगड़ जाएं कोट मुकदमा में आपका नुक्सान हो जाएं आपके पिता का स्वास्तगण बढ़ हो जाएं लाज शत्ता से आप20 पर इड्ट पढ़ जाये, शासन से संबंदित कोई जैसु नुक्सान हो जाये, ये सब सूर्य करा रहे हैं, इस सत्ता हैं किरार आएंगे और शुक्र देश जो अभी मीन रासी पर चब रहे हैं, मीन रासी पर चल रहे हैं, भो भी आपके आठ्थ में हैं तो सुक्र भी आपके अश्टम होने से वो हानी का रख है, क्या हानी करेंगे सुक्र देव इस सब्ता है मैं, अगर अधि आपको डाइबिटीज है उससे साउधान रहना वो बढ़ सकती है, गुपतांग में छोड़ चपेट या कष्ट हो सकता है, इससे साउधान रहना है, इ प्रकार से आपको इस सब्ता है मैं सेहन सुईकार करना होगा, बुद्ध देव कुम राशी पर चल रहे हैं, और आपकी राशी से सब्तम है, सब्तम बुद्ध व्यापार के लिए बहुत उत्तम फर्दायक है, ब्योसाइब आपका बहुत अच्छा चलेगा, उन्नत ही पू यहाँद के लिए एक तारीक तक ही रहेंगे, एक तारीक के बाद आपका समय ब्यापार का बिगडने लगएगा, तो एक तारीक के बाद नेच रासी के बुदो जाएंगे, द्यापाद में नुक्सान करने नगेंगे. ये गुरु देव की स्थिति क्या है? गुरु मकर रासी पर चल रहे हैं, और आपकी जो रासी है, सिंघ है, वो आपकी सिंघ रासी से छटमे है, छटमे गुरु क्या करते हैं? छटमे गुरू आपका रोगों की चिंता बढ़ाने वाले रहेंगे, सत्रों की चिंता बढ़ाने वाले रहेंगे, लेकर खर्च अच्छे कारियों कराएंगे, मंगर कारियों कराएंगे, आपका कर्म छेत्म जो बिगड़ा हुआ है उसको सुधार देंगे, और पिता का स्वास्त अच्छा रखाएंगे, पिता का सुभाव अच्छा रहेंगे, सहयोगा आत्मक रूप बनाएंगे, धन और कुटुम के लिए भी उत्तम फग दायक है, छट में जो होनेते हैं तो धन सुधार और कुटुम परिवार में सुक, सांती, सम्रिद्धी ये सब बढ़ने वाले आएंगे, ये भी कराएंगे, कि एवर लोगों की चिंता आपको रहेगे, मा की सब ठीक रहेगा, बुरु बहुत अच्छा कराने वाले हैं, सनी देव जो है, वो भी छट में हैं, लोग सत्रू हंता योग बनाते हैं, लोग और सत्रू इंद्र सब का बिनास करने वाले सनी आपके इस सबताय में, बहुत अच्छा कारी कराएंगे, लेगन खर्च आपका बढ़ा रहेगा, खर्च में कोई कमी ने कराएंगे, इस प्रकार से सनीदेव की स्थिती बढ़िया मजब याने दस में हैं, दस में राहू, दस में मंगर इस दोनों अच्छे हैं आपके लिए, दसम राहू कर्वचेत्र में थोड़ा सा कंफ्यूजरू बनाते हैं, लेकिन जहां सो कुछ परिवर्थन कराएंगे और काम को अच्छा कराएंगे, आपके जॉब का परिवर्थन हो ज दोनों के लिए बहुती अच्छा सफ़ता दाएक रहेंगे, भूमी, भबन, बाहन, येश्व आराम, सुपशुगदाओं के लिए मंगर भौस्ती मंगर करने वाले रहेंगे, चंद्र देओ, 28 तारीक और 29 तारीक को कन्या रासी पर रहेंगे, आपकी रासी से दूसरे रहे 31 को भी तित्य संपति रुट्वा, वो भी उत्तम संपति देने वाले हैं, तो चंद्र देओ की इस्तिति ये बत्नाई, और चतुर्थे करहा गमा, एक और दो तारीक को थोड़ा विबादों से साउधान देना है, अचानक आपका मन मलीन हो जाएगा, इस प्रकार से हो सकता है, और दो और तीर तारीकों बहुत ही अच्चा फद्यने वाले हैं, पंज में ग्यान मितिष्च है, बहुत ही उत्तम फद्यने वाले चंद्र देओ रहेंगे, जो स्टूडेंटे उनके लिए पढ़ाई के लिए ठीक रहेंगे, जो प्रतिस परदा में लगे होगे, उनके कामन होगा और आपका मान सम्मान प्रटेटा से बढ़ेगी, इस प्रकार से बहुत उत्तम फद्यायक है, आपका पूरा सप्ता है, जो मिला जोला फद्यने वाला है, मंगल कामना करता हूं, कि सिंग रासी बालों के यह सप्ता अच्छा बीते हरियोम तस्षत, हरियोम सिंग रासी बालों का, जो मैंने आपको बताया, मैं आसा करता हूं, कि आप इसको बड़े ध्यान से सुनें, और मेरे इस, इसको हर समस्या का समाधान, वो भी घर बैठे बैठे, हम करेंगे आपकी हर समस्या का समाधान, लब प्रॉब्लम हो या प्रेक का प्रॉब्लम हो, या मनाना चाहते हैं अपने घर पर निवार को, डाइवोर्च प्रॉब्लम हो या पाना चाहते हैं अपना खोया हुआ प्यार, बश अगे चांकारी लिगेट करें हमारा YouTube चैनल Jyotish Shigyanin और संपत करें हमारा कॉंटेक्ट नम्बर इस 782891329 धन्यवाद